तो दोस्तों, इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग 80 नंबर क्वेश्चन तक पढ़ लिए हैं। 80 नंबर क्वेश्चन था कि उच्चतर वोल्टेज से निम्नतर वोल्टेज या विपरीततः एसी से रूपांतरित करने वाला उपकरण क्या होता है? तो transformer होता है। आंसर कह रहा है उच्चतर वोल्टेज से निम्नतर वोल्टेज या विपरीतता से एसी रूपांतरित करने वाला उपकरण transformer कहलाता है। यानी कि एसी वोल्टेज जो होता है उसको बढ़ाना या घटाने वाला काम कौन करता है? transformer करता है। transformer एक स्थैतिक मशीन है। देखिए, स्थैतिक का मतलब स्थिर, यानी कि इसमें कोई भी घूमने वाला भाग नहीं होता है, कोई भी घूमने वाला भाग नहीं होता है। जो जो प्रत्यावर्ती धारा के विभव को समान आवृत्ति पर परिवर्तित करने के काम आती है। देखिए, समान आवृत्ति का मतलब है कि फ्रीक्वेंसी आपका चेंज नहीं होता है। transformer का कार्य सिद्धांत स्थैतिक प्रेरण सिद्धांत पर आधारित है, मतलब म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करता है हमारा transformer. मौलिकतः एक transformer ऐसे चुंबकीय परिपथ का बना होता है जिसमें दो विशिष्ट कुंडलन होती है। दो विशिष्ट कुंडलन का मतलब एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मरों पर खुला पथ परीक्षण निम्नलिखित मापने के लिए किया जाता है। तो देखिए, ओपन सर्किट टेस्ट किस लिए किया जाता है? कोर हानि या जिसे हम आयरन लॉस भी कहते हैं, आयरन लॉस या कोर हानि, क्रोड हानि ये कहा जाता है। ओपन सर्किट से ये ज्ञात किया जाता है और शॉर्ट सर्किट टेस्ट से कॉपर हानि ज्ञात किया जाता है। तो आंसर दे रहा है कि transformer पर खुला पथ परीक्षण क्रोड हानि यानी कि कोर हानि को मापने के लिए किया जाता है। खुला पथ परीक्षण में transformer को अति कम सप्लाई वोल्टता प्रदान की जाती है, इसलिए इसके लोह, लौह या लौह होगा, लौह कोर में वोल्टता के लिए अनुपात में बहुत कम फ्लक्स उत्पन्न होता है जो अधिकतम लौह हानियां उत्पन्न करता है। इन्हें ताम्र हानियों की अपेक्षा नगण्य कर दिया जाता है। देखिए, सबसे पहले ये जानना है कि आयरन लॉस कहाँ होता है, कोर में उत्पन्न होता है। आयरन लॉस का मान किसी भी स्थिति में, यानी कि transformer पर लोड हो, हाफ लोड हो, फुल लोड हो, कितना भी लोड हो, आपका आयरन लॉस का मान क्या रहेगा, बराबर रहेगा। कहने का मतलब अगर 180 जीरो लोड पर है तो ये 180 जो है हमेशा बना रहेगा, लोड रहे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि material used in construction of transformer core, transformer core के निर्माण में प्रयुक्त सामग्री क्या होता है? तो सिलिकॉन स्टील होता है। ये आपका सिलिकॉन स्टील होता है।
आंसर दे रहा है कि TRANSFORMER में प्रयोग होने वाली क्रोड मुलायम लोहे या विशेष मिश्र धातु इस्पात, एलाई स्टील, मिश्र धातु एलाई स्टील को कहा जाता है, की पत्तियों से बनी होती है, जिससे कि TRANSFORMER में भंवर धारा हानि यानी कि एडी करंट लॉसेस को न्यूनतम किया जा सके। इन्हें लेमिनेशन यानी कि लेमिनेशन का मतलब अलग-अलग पत्ती को जोड़ के बनाया जाता है, लेमिनेशंस भी कहते हैं। कोर बनाने में प्रयोग होने वाला लोहा उच्च सिलिकॉन अंश, हाई सिलिकॉन कंटेंट यानी कि सिलिकॉन का मात्रा ज़्यादा रहता है वाला होना चाहिए तथा इसमें सिलिकॉन की मात्रा 4% तक हो सकती है। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि which winding in a TRANSFORMER has more number of turn. तो देखिए सबसे पहले कि एक TRANSFORMER में कौन सी वाइंडिंग के घुमावों की संख्या अधिक रहती है, तो घुमावों की संख्या किधर अधिक रहेगी, जिधर वोल्टेज ज़्यादा उधर घुमाव की संख्या अधिक, जिधर वोल्टेज कम उधर घुमावों की संख्या भी कम। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाई वोल्टेज जिधर रहेगा उधर टर्न की संख्या क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए आंसर में आपका दे रहा है कि TRANSFORMER में हाई वोल्टेज वाइंडिंग के घुमाव यानी कि टर्न की संख्या अधिक होती है। फिगर में देख लीजिए कि ये आपका उच्च वोल्टेज कुंडली है यानी कि वाइंडिंग है जो ज़्यादा है, और निम्न वोल्टेज वाला क्या है, कम है। तो इसमें कह रहा है आपका उच्च वोल्टता कुंडलन, ये TRANSFORMER एक विद्युत स्थितिक मशीन है जो म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करती है। यह दो प्रकार का होता है, स्टेप अप तथा स्टेप डाउन। इसमें दो वाइंडिंग होती है, प्राइमरी या इनपुट वाइंडिंग। देखिए प्राइमरी कहिए या इनपुट, हमेशा याद रखिएगा कि जो TRANSFORMER है उसमें इनपुट किससे दिया जाएगा, प्राइमरी से। आउटपुट किससे लिया जाएगा, सेकेंडरी से। हमेशा ये बदलने वाला नहीं होता है। तथा दूसरी सेकेंडरी वाइंडिंग या आउटपुट वाइंडिंग उसको कह सकते हैं। जिस तरफ के घुमावों की संख्या अधिक होगी उस तरफ का वोल्टेज ज़्यादा होगा तथा जिस तरफ वाइंडिंग के घुमावों की संख्या कम होगी उस तरफ का वोल्टेज कम होगा। मतलब घुमाव की संख्या ज़्यादा तो वोल्टेज ज़्यादा और घुमाव की संख्या कम तो वोल्टेज कम। अगला हमारा क्वेश्चन कर रहा है कि phase difference between primary and secondary winding of a TRANSFORMER is, कि एक TRANSFORMER की प्राइमरी यानी कि प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग के बीच फेज अंतर है। तो देखिए ये फेज अंतर आपका 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री।
आंसर में दे रहा है कि TRANSFORMER की प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग के बीच फेज अंतर 180 डिग्री होता है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि the condition for achieving maximum efficiency in any TRANSFORMER is, कि किसी भी TRANSFORMER में अधिकतम दक्षता प्राप्त करने के लिए शर्त है। देखिए अधिकतम दक्षता प्राप्त करने के लिए शर्त क्या है कि आयरन लॉस बराबर कॉपर लॉस, आयरन लॉस और कॉपर लॉस का मान क्या होना चाहिए, बराबर रहना चाहिए, तब TRANSFORMER का क्या रहेगा, दक्षता यानी कि इफिशियंसी अधिकतम रहेगा। यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है कि कुल हानि बराबर वन बाई थ्री कॉपर हानि या कॉपर लॉस बराबर आयरन लॉस, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी, कॉपर लॉस बराबर आयरन लॉस, कॉपर लॉस बराबर आयरन लॉस तो अधिकतम दक्षता होगी। क्वेश्चन है the turn ratio of primary to secondary of isolation TRANSFORMER is. देखिए एक आइसोलेशन TRANSFORMER होता है जो इलेक्ट्रिक शॉक से बचाने के यानी कि विद्युत के झटका से बचाने के लिए प्रयोग किया जाता है किसी उपकरण में। तो आइसोलेशन TRANSFORMER का कह रहा है कि प्रा-, प्राइमरी और ये माध्यमिक यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी जो टर्न होता है उसका अनुपात, तो देखिए उसमें जो अनुपात होता है वन बाई वन होता है, यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी में टर्न की संख्या बराबर होती है, वन बाई वन होती है। कह रहा है कि आइसोलेशन TRANSFORMER का प्राथमिक से द्वितीयक का घुमाव अनुपात वन बाई वन होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि TRANSFORMER की रेटिंग को व्यक्त किया जाता है, तो ये V A, K V A, M V A पढ़ चुके हैं। अगला क्वेश्चन है कि the TRANSFORMER works on the principle of, TRANSFORMER dot dot के सिद्धांत पर काम करता है। देखिए ओम्स लॉ के सिद्धांत पर नहीं काम करता है, ना ही फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड। फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड पर आपका जो डीसी मोटर होता है, डीसी मोटर वो काम करता है, सॉरी फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड। तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल क्या है, डीसी मोटर से संबंधित है। राइट हैंड आपका जनरेटर से हो जाता है, डीसी जनरेटर। तो जो TRANSFORMER है वो फराडे का लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करता है। Faraday law of electromagnetic induction, इसी सिद्धांत पर आपका जनरेटर भी काम करता है। देखिए Faraday law of electromagnetic induction हम पढ़ चुके हैं पहले। इसमें क्या होता है कि इस नियम के अनुसार जैसे देखिए क्या कहता है कि जैसे कि मान लीजिए कि ये आपका चुंबक हो गया, ये चुंबक का नॉर्थ साउथ पोल हो गया, ये इस चुंबक का फ्लक्स हो गया और इस फ्लक्स का क्षेत्र हो गया। अब इसमें अगर हम ये जो कंडक्टर है, मान लीजिए कॉपर का कंडक्टर है, इस कंडक्टर को रख के हम लंबवत अगर घुमा रहे हैं तो इसमें क्या होगा, आपका विद्युत धारा उत्पन्न होगा। कहने का मतलब है विद्युत धारा उत्पन्न होगा। जब ये कंडक्टर घूमेगा और चुंबक स्थिर रहेगा तो ये कंडक्टर में विद्युत धारा उत्पन्न होगा। अगर हम तार को स्थिर रख देते हैं, वायर नहीं घुमा के, अगर ये जो चुंबक है इसका पोल हम चेंज करते हैं कि साउथ नॉर्थ नॉर्थ साउथ, ये आपस में क्या है कि बहुत ही तेजी से चेंज हो, हो, होएगा, चेंज होगा, तो क्या होगा कि आपका इस वाइंडिंग वायर में यानी कि इस कॉइल में ईएमएफ उत्पन्न हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ईएमएफ उत्पन्न हो जाएगा। तो ये आपका क्या हो जाता है, फैराडे का लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब देखिए TRANSFORMER में भी सेम वैसा ही होता है कि TRANSFORMER में क्या होता है कि आपका जैसे ये प्राइमरी वाइंडिंग हो गया और फिर ये सेकेंडरी वाइंडिंग हो गया। हम प्राइमरी वाइंडिंग में क्या करते हैं कि फेज और न्यूट्रल या समझिए कि एसी सप्लाई हम देते हैं। प्राइमरी वाइंडिंग में हम एसी सप्लाई दिए। एसी सप्लाई में चूंकि फ्रीक्वेंसी होता है, भारत में 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी होती है, तो इसके कारण ये जो चुंबक बन रहा है, ये जो चुंबक बन रहा है, चूंकि ये वाइंडिंग किया हुआ है और वाइंडिंग में हमने क्या किया, एसी सप्लाई दे दिया, तो ये जो चुंबक बनेगा फ्रीक्वेंसी के कारण क्या होगा कि ये नॉर्थ और साउथ पोल आपस में एक सेकेंड में 50 बार चेंज होगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये चुंबकीय क्षेत्र जो है ये आपका क्या हो जाएगा, बदलने वाला हो गया। इसको रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड कहेंगे कि ये रोटेट हो रहा है यानी कि घूम रहा है। तो जब ये घूम रहा है तो ये दूसरा कॉइल स्थिर है, तो इसमें क्या होगा, ऑटोमेटिक ईएमएफ उत्पन्न हो जाएगा, अपने आप ईएमएफ उत्पन्न हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये चुंबकीय क्षेत्र जो है क्या हो रहा है, घूम रहा है, तो इसमें आपका ईएमएफ उत्पन्न हो जाएगा। तो TRANSFORMER सेम ऐसे ही काम करता है, इसीलिए कहा जा रहा है कि TRANSFORMER फैराडे के लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि the purpose of TRANSFORMER core lamination to, TRANSFORMER core lamination का प्रयोजन है। तो क्या है, लेमिनेशन किस लिए किया जाता है?
एडी करंट लॉस को कम करने के लिए यानी कि reduce the iron loss, eddy current hysteresis loss, eddy current loss और हिस्ट्रेसिस लॉस दोनों क्या होता है, आयरन लॉस होता है। तो अगर एडी करंट का मान कम होता है तो हमारा आयरन लॉस का मान कम होगा। देखिए आंसर कह रहा है कि transformer कोर लेमिनेशन का प्रयोग लौह हानि को कम करना है। क्रोड पटलों यानी कि कोर लेमिनेशन में कम प्रतिरोध होने के कारण उच्च भंवर धाराएं प्रेरित होती है। यह धाराएं कोर में कई बंद लघु परिपथ बनाती है जिससे ऊष्मा उत्पन्न होती है तथा गर्म हो जाती है। कौन गर्म होगी? कोर। भंवर धारा हानि को कम करने के लिए कोर को अनेक पटलों यानी कि पतली पतली या पत्तियों को जोड़कर बनाया जाता है। इस प्रकार बने टुकड़े को पटलित यानी कि लेमिनेशन कहते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि a step up transformer can be use as, एक स्टेप अप transformer के रूप में भी, step up transformer dot dot के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। देखिए कहने का मतलब है कि जैसे मान लीजिए कि ये एक स्टेप अप transformer है, प्राइमरी में कम और सेकेंडरी में ज़्यादा। यदि अगर हम इसको प्राइमरी मान लें और इधर से हम इनपुट सप्लाई दें तो इधर हमें क्या होगा, इधर भी फेज न्यूट्रल मिलेगा मगर वोल्टेज का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो जब वोल्टेज का मान कम हो रहा हो जा रहा है तो स्टेप अप जो transformer है उसका प्रयोग हम लोग स्टेप डाउन के रूप में भी बहुत हद तक कर सकते हैं, मतलब कम कर किया जाता है, इसमें लॉसेस थोड़ा हो जाता है, तो स्टेप डाउन के रूप में भी कर सकते हैं मगर कर, किया नहीं जाता है। कह रहा है कि यदि एक transformer के द्वितीयक फेरे को दोगुना कर दिया जाए, यानी कि जो प्राइमरी वाइंडिंग है उसको दोगुना कर दिया जाए तथा प्राथमिक वोल्टता को आधा कर दिया जाए, ये टर्न का मान दोगुना और वोल्टेज का मान क्या है, आधा हो गया। वोल्टेज जो हम प्राइमरी में दे रहे थे उसका मान आधा कर दिए तो द्वितीयक वोल्टता होगी, तो जो आपका इधर वोल्टेज आउटपुट मिल रहा है उसमें क्या परिवर्तन होगा, तो उसमें आपका कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। अगर वाइंडिंग को दोगुना और वोल्टेज को आधा कर दिया जाए तो सेकेंडरी का जो वोल्टेज होगा, आउटपुट जो वोल्टेज है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है Scott connection are use to transform. Scott संयोजन को डॉट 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 में बदलने में उपयोग किया जाता है। देखिए स्कॉट कनेक्शन transformer चैप्टर में पढ़ाया जा चुका है, इसका काम थ्री फेज सप्लाई को दो फेज सप्लाई में बदलने के लिए किया जाता है। तो हमारा आंसर होगा तीन फेज आपूर्ति को दो फेज में बदलने के लिए।
कह रहा है कि स्कॉट कनेक्शन का प्रयोग थ्री फेज सप्लाई को दो फेज सप्लाई में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। यह विधि वैज्ञानिक चार्ल्स एफ स्कॉट ने बनाई थी, इसलिए नाम स्कॉट हो गया। इसमें दो TRANSFORMER की आवश्यकता होती है, जिसमें से एक TRANSFORMER का अनुपात वन बाई वन होता है, जिसे मुख्य TRANSFORMER कहते हैं, तथा दूसरे का 0.866 अनुपात एक होता है, जिसे टीजर TRANSFORMER कहते हैं। ये आप वीडियो है उसमें जाकर देख सकते हैं TRANSFORMER चैप्टर का। अगला हमारा क्वेश्चन है कि TRANSFORMER में प्रवेश करने वाले नमी को रोकने ब्रीदर के अंदर उपयोग किया जाने वाला पदार्थ क्या हम प्रयोग करते हैं? Silica gel. ब्रीदर के अंदर ये नमी को रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सिलिका जेल का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन में हमारा सी है सिलिका जेल। तो आपका आंसर भी दे रहा है कि TRANSFORMER में प्रवेश करने वाले नमी को रोकने के लिए ब्रीदर के अंदर सिलिका जेल पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। सिलिका जेल का रंग नीला होता है। सिलिका जेल का रंग बाद में बैगनी तथा अंत में गुलाबी हो जाता है। शुरुआत में यानी कि जब नमी सोखे नहीं रहेगा तो नीला रहेगा, हल्का नमी सोखेगा तो बैगनी होगा, जब पूरा नमी सोख लिया अब वह नहीं सोख सकता है तो गुलाबी हो जाता है। गुलाबी रंग प्रदर्शित करता है कि सिलिका जेल में नमी सोखने की क्षमता समाप्त हो गई है। अब उसे क्या किया जाएगा, 150 से 200 डिग्री सेल्सियस पर पकाकर यानी कि भूनकर दोबारा प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि TRANSFORMER पर नो लोड परीक्षण डॉट डॉट को जानने के लिए किया जाता है। देखिए अभी तक हम लोग पढ़े हैं कि नो लोड परीक्षण किस लिए किया जाता है, आयरन लॉस का मान ज्ञात करने के लिए, ठीक है। तो देखिए जो TRANSFORMER का नो लोड टेस्ट किया जाता है वो हम magnetising current and no load loss यानी कि नो लोड लॉस ज्ञात करने के लिए करते हैं। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि the burden protective current TRANSFORMER की सीटी इज स्पेसिफाइड इज, संरक्षक धारा TRANSFORMER सीटी के बोझ को डॉट डॉट में निर्दिष्ट किया जाता है। तो देखिए इसके बोझ यानी कि लोड को वोल्ट एम्पियर में मापा जाता है या निर्दिष्ट किया जाता है। आंसर दे रहा है कि the burden of protective current TRANSFORMER CT is specified in volt ampere यानी कि वी ए। यह एक करंट TRANSFORMER होता है जिसकी रेटिंग वी ए यानी कि वोल्ट एम्पियर में होती है। हमारा जो अगला क्वेश्चन कर रहा है कि TRANSFORMER को डॉट डॉट के लिए उपयोग किया जाता है। देखिए TRANSFORMER का प्रयोग किस लिए करते हैं, स्टेप अप और स्टेप डाउन एसी वोल्टता। ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा। Step down, step up, step down AC voltage, ना कि डीसी।
क्वेश्चन है कि TRANSFORMER में आवृत्ति के बदलाव से, देखिए अगर जैसे हम जो इनपुट सप्लाई है उसका जो फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज की जगह 60 हर्ट्ज कर दे, 40 हर्ट्ज कर दे, तो क्या होगा कि इससे देखिए किसमें मतलब कि बदलाव के साथ आपका क्या होगा कि कॉपर लॉस में कोई चेंजिंग नहीं होता, अनचेंज, और आयरन लॉस में चेंजिंग होता है। जब आपका फ्रीक्वेंसी में परिवर्तन होगा तो कॉपर लॉस, तांबे की क्षति अपरिवर्तित रहती है, कोई चेंज नहीं होता है, और आयरन लॉस में आपका चेंज होगा। आयरन लॉस क्या होता है कि चेंज होता है, उसके मान में परिवर्तन होता है आयरन लॉस में, और तांबे के लॉस यानी कि कॉपर लॉस में कोई परिवर्तन नहीं होता है। आंसर है कि TRANSFORMER में आवृत्ति के परिवर्तन से कॉपर की हानियों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। आवृत्ति के बदलने से कोर हानि यानी कि आयरन लॉस बदलती है, क्योंकि हिस्टेरिसिस लॉस बराबर क्या होता है, ये ईटा यानी कि दक्षता, बी मैक्सिमम यानी कि आपका ये चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, एफ मतलब फ्रीक्वेंसी, देखिए सब में एफ है तो एफ जब बदलेगा तो इसमें क्या होगा, भंवर धारा में और हिस्टेरिसिस लॉस में मतलब परिवर्तन, परिवर्तन होगा, तो आपका आयरन लॉस का मान भी परिवर्तित होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि TRANSFORMER निम्न स्थान पर आवृत्ति में परिवर्तन होने पर न्यूनतम प्रभावित होता है। ट्रांस तो देखिए ऑप्शन दे रहा है leading power factor, lagging power factor, unity power factor या ऑल ऑफ these. कहने का मतलब है कि अगर TRANSFORMER के फ्रीक्वेंसी में चेंजिंग होता है, फ्रीक्वेंसी में, तो किस स्थिति में आपका जो ये लॉस का मान है, आयरन लॉस का मान है, ज़्यादा परिवर्तन हो, मतलब कम परिवर्तन होगा। तो देखिए जब आपका TRANSFORMER यूनिटी पावर फैक्टर पर चल रहा है यानी कि इकाई पावर फैक्टर पर चल रहा है तो आयरन लॉस का मान कम परिवर्तन होगा। अगर लैगिंग पर चल रहा है, लैगिंग पर, तो आपका अधिक मतलब आयरन लॉस के मान में परिवर्तन होगा। आंसर भी दे रहा है कि TRANSFORMER में आवृत्ति परिवर्तन होने पर इकाई शक्ति गुणक न्यूनतम प्रभावित होगा, मतलब यूनिटी पावर फैक्टर होगा तो कम प्रभावित होगा और लैगिंग अधिकतम प्रभावित होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि TRANSFORMER में भंवर धारा क्षतियां निम्न होती है। भंवर धारा क्षति कहाँ होता है? कोर में होता है, ना कि प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग में कॉपर लॉस होता है। अगला क्वेश्चन है कि TRANSFORMER के चुंबकीय घटक का शक्ति गुणक होता है। तो देखिए चुंबकीय ये TRANSFORMER के चुंबकीय घटक का जो पावर फैक्टर होगा वो शून्य होता है, जीरो होता है।